हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ फ़िश मसाला की रेसिपी। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होगा और मसाले वही सिंपल जो हमारे घर में हमेशा रहता ही है। बहुत ज़्यादा टेस्टी और आसान तरीके से हम इसे बनाएँगे। देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पक्का पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं फ़िश मसाला। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे आधा केजी हम फ़िश को अच्छे से साफ़ करके ले लिए हैं। इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और आधे चम्मच के करीब हम यहाँ पे नमक डालेंगे, या टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। आधे चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर भी हम डालेंगे और एक चम्मच नींबू का जूस डालेंगे। नींबू का जूस ज़रूर डालिएगा, इससे ना मछली का स्मेल चला जाता है। और इसे अच्छे से आप मिला लीजिए। मछली में थोड़ा कांटा रहता है तो सावधानी से मिलाइएगा, पूरा मसाला मछली के ऊपर लग जाना चाहिए। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे साइड में हम रख देंगे मैरिनेट होने के लिए और एक मसाला बना लेंगे। तो इसके लिए दो चम्मच पीला वाला सरसों लेंगे। पीला वाला सरसों में ना मछली बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसके जगह पे काला सरसों भी ले सकते हैं। एक चम्मच यहाँ पे साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच ब्लैक पेपर डालेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे ढेर सारा लहसुन। दो लहसुन का गांठ हम ले रहे हैं। थोड़ा सा लहसुन इसमें ज़्यादा जाता है, ज़्यादा लहसुन डालिएगा। और कटे हुए धनिया का पत्ता डाल लेंगे थोड़ा सा और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसे एकदम महीन पीस लीजिए। तो यहाँ पे मसाला हमारा तैयार है और मछली भी अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में डाले हैं सरसों तेल। हम यहाँ पे ये मछली सरसों तेल में बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है सरसों तेल में। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना तो एक बार में जितना मछली आएगा उतना आप इसमें डाल दीजिए। और जब एक साइड अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसके साइड को चेंज कर दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम और हाई के बीच में रखिएगा। तो बस इसे पलटते हुए दोनों साइड हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है मछली को। और यहाँ पे पहला बैच मेरा तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। हम इसे निकाल लेंगे। ये फ़िश फ्राई आप ऐसे भी खाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे पहला बैच तैयार है और बाकी बचे हुए मछली को भी हम सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे। पूरे मछली को हम फ्राई कर लिए हैं। सेम कढ़ाई में डाले हैं सरसों तेल थोड़ा सा और, और आधा चम्मच काला सरसों डालेंगे, इसे फूटने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इससे मछली तीखा नहीं होगा, बस कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। कुछ सेकंड के लिए आप इसे भून लीजिए, 10-15 सेकंड के लिए ये मिर्ची और हल्दी पाउडर को हम भून लिए हैं। इसके बाद जो मसाला तैयार किए थे ना वो डाल दिए हैं। और अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहीं पे हम इसमें डाल देंगे टमाटर। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को महीन चॉप करके डाले हैं। टेस्ट के अनुसार आप यहीं पे नमक भी डाल दीजिए। और अब हमें मसाले को अच्छे से भूनना है तब तक जब तक मसाले से तेल अलग ना हो जाए। तो यहाँ पे मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुना चुका है, मसाले से तेल अलग हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो आपको जैसा ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। हम यहाँ पे डेढ़ ग्लास पानी डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब कवर करके थोड़ी देर पका लेंगे, या आप इसे तब तक पका लीजिए जब तक ग्रेवी के ऊपर तेल तैरने ना लगे। तो तीन चार मिनट आप इसे कवर करके पका लीजिएगा। यहाँ पे थोड़ी देर हम पका लिए हैं और आप देख सकते हैं ग्रेवी के ऊपर बहुत अच्छे से तेल तैरने लगा है। ग्रेवी पूरी तरह से तैयार है। तो अब हम इसमें फ़िश डाल देंगे जो फ्राई करके रखे हुए हैं। तो पूरे फ़िश को हम डाल देंगे और बिना कवर किए हुए तीन चार मिनट और हम इसे पका लेंगे। गैस का फ्लेम स्लो और मीडियम के बीच रखिएगा। और यहाँ पे तीन चार मिनट हम इसे पका लिए हैं और ये फ़िश मसाला पूरी तरह से बनके तैयार है। अब इसमें हम डाल लेंगे ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम इसे कवर कर देंगे। पूरी तरह से कवर नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा इसे खुला रहने दीजिएगा और कवर करने के बाद गैस को बंद कर देंगे। थोड़ी देर हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद हम इसे चेक कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ग्रेवी थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो थोड़ी देर बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होता है। आप देख सकते हैं ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खाएंगे ना, सबके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। ट्राई कीजिएगा, आपको पक्का पसंद आने वाली है ये फ़िश मसाला। तो एक बार बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।